मोहबत की दुकान पर करप्शन का कारोबार चल रहा है कॉंग्रेस के आला कमान को गांधी खांदान को देश को ये बतलाना होगा कि उनके एक सांसद के 10 ठिकानों से 200 करोड रुपे जो बरामद हुए और काउंटिंग अभी जारी है ये कॉंग्रेस का नेता गांधी खांदान में किसका ATM था अब तक कॉंग्रेस पार्टी ने चुप्पी साध रखी है ये भी सुनने मैं आया अखबारों से कि पैसा इतना पड़ा था लूट का कॉंग्रेस के इस नेता के घर में कि काउंटिंग की मशीने तक तूट गए अप्शन का जो कारोबार चल रहा है ये कौन है जिसका ATM बनकर कॉंग्रेस का ये नेता उभरा है चाहे शराब का घोटाला हो, महादेव आप का बेटिंग का घोटाला हो, चाहे भरती में घोटाला हो कॉंग्रेस ने जब सत्ता पाई है तब घोटालों में उनकी पार्टी, उनकी सरकारे लिप्त रही है आज पुना उनकी एक नेता के घर से 200 करोड रुपे कैश बरामद होना और जैसा कि मैंने कहा, मीडिया के हवाले से पता चल रहा है कि काउंटिंग अभी जारी है तो वो कौन है जिसका ATM कॉंग्रेस का ये नेता है और क्यों अब तक कॉंग्रेस की आला कमान ने इस विशे पर कोई भी टिपणी नहीं की है किसका पैसा है जो लूट का छुपाकर कॉंग्रेस के इस नेता के घर से मिल रहा है गांधी खांदान तब भी चुप था जब महादेव बैटिंग आप का खुलासा हुआ मीडिया में गांधी खांदान आज भी चुप है जब 200 करोड रुपया बरामद हो रहा है उनके अपने नेता के घर से मौबत की दुकान पर ये किस प्रकार से कारोबार हो रहा है करप्शन का इसका जवाब तो वही दे पाएंगे